Hello friends, welcome to Usha's cuisine. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही tasty और बहुत ही healthy ज्वार के पराठे की रेसिपी। फ्रेंड्स, वैसे तो आपने कई टाइप के पराठे खाए होंगे, लेकिन ज्वार का पराठा शायद ही कभी आपने ट्राई किया होगा। ये पराठे बहुत ही healthy और लाइट होते हैं। अगर आप हमेशा healthy खाना पसंद करते हैं तो this is one of the best options you can have. तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। लेकिन रेसिपी शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने कुछ वेजिस चॉप करके ले ली है, जिसमें है कुछ प्याज, गाजर, शिमला, टमाटर, हरा धनिया। वेजिस आप सीजनल या चॉइस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ टी स्पून अजवाइन, हाफ़ टी स्पून जीरा, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और साथ में नमक वन एंड हाफ़ टी स्पून। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन कप ज्वार का आटा। आटा आप अपने ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। अब आटे को वेजेस के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो तैयार कर लेंगे। तो आटा बाइंड करने के लिए मैं यहाँ गर्म पानी का यूज़ कर रही हूँ, जिससे पराठे बेलते समय उसमें क्रैक्स नहीं आएंगे। और वैसे भी नॉर्मल ज्वार का आटा गूंथने के लिए भी गर्म पानी का ही यूज़ किया जाता है। अब इसे हाथों से हल्का मसल मसल कर इसका डो तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने इसका डो तैयार कर लिया है। अब चलते हैं इसके पराठे बनाने। तो सबसे पहले आटे का थोड़ा पोर्शन लेके इसकी लोई तैयार करेंगे। अब इसमें सूखा ज्वार का आटा कोट करेंगे और उसे रोलिंग बोर्ड पर रखकर उसे फैलाते हुए प्रेस करेंगे। अब इसे हल्के हाथों से बेल लेंगे। फ्रेंड्स, इसमें वेजिस पड़ी है तो बेलते वक्त इसमें थोड़े तो क्रैक्स आएंगे ही, लेकिन आपको इस बात की टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप परफेक्ट गोल पराठे चाहते हैं तो इस टाइप के रिंग या कोई ढक्कन या फिर कोई प्लेट से इसे कट करके बना सकते हैं। और बचा हुआ पोर्शन साइड से हटाकर इसे आटे में फिर से मिक्स कर देंगे। अब इसे पलटे की हेल्प से उठाकर तवे पे डाल देंगे। हाथों से उठाएंगे तो टूटने के चांसेस हो सकते हैं क्योंकि इसमें वेजेस डली है। ये एक तरफ से थोड़ा पक चुका है। अब इसे पलट देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। वैसे आप ऑयल की जगह घी का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे फिर से पलट देंगे और दूसरे साइड से भी थोड़ा ऑयल लगा देंगे। अब इसे दोनों तरफ से अच्छी तरीके से सेक लेंगे।
तो अभी अच्छे से सिक चुका है, अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से बाकी के भी पराठे बना लेंगे। फ्रेंड्स, इसके पहले भी मैंने ज्वार की दो रेसिपीज़ दी है, ज्वार के नूडल्स और ज्वार के लड्डूस, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो ज्वार की इन रेसिपीज़ को आप ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि ज्वार के फ़ायदे जान के आप भी इसे अपने डाइट में ज़रूर इंक्लूड करेंगे। तो आपको कहीं सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, मैं ही इसके फ़ायदे बता देती हूँ। ये gluten free है, ये प्रोटीन से भरपूर है, इम्यूनिटी बूस्ट करता है और हमारे ब्लड शुगर लेवल को भी कंट्रोल करता है और हमारे हार्ट हेल्थ को भी इम्प्रूव करता है। साथ ही ये डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छा होता है और इसमें फ्री रेडिकल से भी लड़ने की शक्ति होती है। तो आप भी इन रेसिपीज़ को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके मुझे बताएँ कि आपको इनमें से कौन सी रेसिपी सबसे ज़्यादा अच्छी लगी है। तो हमारे गर्मा गर्म ज्वार के पराठे बनकर बिल्कुल तैयार है। तो मैंने इसे अचार के साथ सर्व किया है। आप इसे किसी भी चटनी या रायते के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.